गाइस, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने ही चैनल Fantasy Buzz पे। हम यहाँ पे बात करने वाले हैं ऑस्ट्रेलिया वुमेन और वेस्ट इंडीज़ वुमेन के बीच में जो फर्स्ट टी ट्वेंटी खेला जाएगा इसके बारे में। कौन से खिलाड़ी वेस्ट इंडीज़ की तरफ से आपकी टीम में होने चाहिए, कौन से खिलाड़ी ऑस्ट्रेलिया की टीम की तरफ से आपकी टीम में होने चाहिए, बहुत सारी चीज़ें लॉजिकल तरीके से डिस्कस करेंगे जिससे आप अपनी टीम बनाना सीख पाओगे, ईजी तरीके से विनिंग टीम बना पाओगे। बस पूरा वीडियो देखना। ये जो मैच है वो नॉर्थ सिडनी ओवल सिडनी के ग्राउंड पे खेला जाएगा। सुबह छः पचास पे मुकाबला स्टार्ट हो जाएगा, ऑलमोस्ट छः बीस पे टॉस होगा, तो आपको एक्टिव रहना है। इस ग्राउंड की अगर हम बात करें तो वुमेन्स के यहाँ पे दस मुकाबले खेले जा चुके हैं। 143 का फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर है, दो बार 190 के पार भी गया है, सबसे ज़्यादा बार सात बार डेढ़ सौ के बिलो स्कोर रहा है। डोमेस्टिक की बात करें तो वुमेन्स टी ट्वेंटी बयालीस मुकाबले खेले गए, 151 का सेकंड इनिंग का एवरेज स्कोर है और बयालीस में से सिर्फ चार बार 190 के पार, सबसे ज़्यादा बार डेढ़ सौ के बिलो 21 बार गया है। ठीक है, रिसेंट के कुछ मैचेस देखते हैं। यहाँ पर 2017 से 2023 के बीच में इंग्लैंड की टीम ने 132 बनाया, ऑस्ट्रेलिया की टीम ने चेस कर लिया। यहाँ पर न्यूजीलैंड की टीम ने एक सौ बासठ बनाया, ऑस्ट्रेलिया की टीम ने चेस कर लिया। उसके बाद यहाँ पे श्रीलंका की टीम जो कि वीक थी ऑस्ट्रेलिया के सामने, तो इन्होंने चौरासी रन पे दम तोड़ दिया और ऑस्ट्रेलिया की टीम ने ईजी चेस कर लिया। यहाँ पर देखो ऑस्ट्रेलिया ने पहले बल्लेबाजी किया कमजोर टीम के अगेंस्ट और अच्छी आ, अच्छे रन बना दिए, इवन 200 समथिंग बना दिया। यहाँ पर पाकिस्तान की टीम वीक थी ऑस्ट्रेलिया के सामने, दम तोड़ दिया 118 पे और ऑस्ट्रेलिया ने इजी चेस कर लिया। तो यहाँ पर देखो जब मजबूत टीम और कमजोर टीम खेलती है ना, तो यदि मजबूत टीम पहले बल्लेबाजी कर रही है तो वो बड़ा स्कोर कर सकती है। वहीं अगर वेस्ट इंडीज़ की टीम जो कि वीक है अगर वो पहले बल्लेबाजी करेगी तो हो सकता है उतना बड़ा स्कोर ना आए, इजी चेज कर ले ऑस्ट्रेलिया की टीम। ठीक है, बैटिंग ये जो विकेट है ये ऑलमोस्ट अगर आप देखोगे यहाँ से तो बैटिंग के लिए थोड़ा ठीक ठाक है, जो कि क्योंकि अच्छी टीम उसने अगर मैचेस खेले ना, जैसे ये वाला मैच देखो जो सबसे पहला मैच खेला गया था ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के बीच में, जो कि टक्कर की टीम्स थी ऑलमोस्ट। तो यहाँ पे देखो डिसेंट बैलेंस कंडीशन में मुकाबला देखने मिला है कि 140, 100 समथिंग, मतलब 130 या 150 के समथिंग स्कोरिंग हुआ है। तो ओवरऑल वुमेन्स के मैच में क्या होता है ना, जब दो स्ट्रेंथेबल टीम खेलती है तो एक बैलेंस कंडीशन में आप मैच देखते हुए चल सकते हो। और कुछ एक चीज़ें होती हैं जैसे कि कुछ एक परफॉर्मिंग प्लेयर्स रहते हैं जो रिपीटेडली मोस्टली परफॉर्म करते हैं, उनको कवर कर लेना है। उसके अलावा चाहे स्पिनर फ्रेंडली विकेट हो या पेसर फ्रेंडली विकेट हो, कोई बॉलर यदि विकेट टेकिंग नेचर की है तो वो मोस्टली विकेट लेके जाएंगी, चाहे विकेट का नेचर कैसा भी हो। ठीक है, और एक चीज़ है कि जब मैंने आपको अभी बताया कि बैलेंस कंडीशन में मोस्टली मुकाबला होता है यदि दो स्ट्रेंथेबल टीमें खेल रही हैं तो, और यदि एक स्ट्रॉन्ग टीम और एक वीक टीम खेल रही है तो वही चीज़ स्ट्रॉन्ग टीम पहले बल्लेबाजी करते हुए अच्छा बना सकती है और वेस्ट इंडीज़ की टीम यदि वीक है तो हो सकता है उतना अच्छा रन ना बना पाए। ठीक है, अगर उनकी एक दो मेन बल्लेबाज अगर वो जल्दी आउट हो गई तो। तो ये कुछ चीज़ें जो हमने पाँच मैच देखे, स्पिनर्स को अट्ठारह, पेसर्स को तीस, वही ऑलमोस्ट वन इस टू टू का रेशियो है। बट मैंने आपको बताया कि ये रेशियो उतना मायने नहीं रखेगा, विकेट टेकिंग नेचर्स को आपको कवर करने हैं। इसके अलावा दोनों टीमों के बीच में तेरह बार मुकाबला हुआ, ऑस्ट्रेलिया ने बारह बार और एक बार वेस्ट इंडीज़ की टीम ने जीता है। ये रैंकिंग्स आप देख सकते हो। रेन के चांसेस नहीं है, नो रेन। ठीक है, ये बैटिंग बॉलिंग स्टाइल है, कौन राइट हैंडर है, कौन ऑफ स्पिनर बॉलर है, कौन राइट आर्म फास्ट मीडियम है, कौन लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, कौन लेफ्ट हैंडर बैट्समैन है, इस तरीके से आप देखते हुए चल सकते हो। ये ऑस्ट्रेलिया टीम की प्लेइंग इलेवन है, रिसेंट स्कोर। ठीक है, अब इनकी टीम का ना बैटिंग ऑर्डर में ही प्लेइंग इलेवन अनाउंस होता है। रिसेंट जो इन्होंने सीरीज खेली थी उसमें यही बैटिंग ऑर्डर फॉलो कर रहे थे। अभी क्या बैटिंग ऑर्डर होता है ये अपना प्लेइंग इलेवन बैटिंग ऑर्डर में ही अनाउंस करते हैं, तो ज़्यादा दिक्कत होने वाली नहीं है। लेकिन जो दिक्कत है इनकी टीम में वो है बॉलिंग ऑप्शन। इनके पास मोस्टली अगर आप देखोगे तो यहाँ से लेके यहाँ तक सब बॉलिंग डालते हैं, ठीक है, दो प्लेयर को छोड़ दो तो, तो ये प्रिडिक्ट करना बहुत मुश्किल हो जाता है कभी-कभी किसके कितने ओवर मिलेंगे। कभी-कभी ये लोग जेस जॉनसन के भी ओवर काट देते हैं, ठीक है। But D Brown, Megan Schutt, इसके अलावा गार्डनर, ये तीन के अच्छे खासे चांसेस है कि ठीक ठाक ओवर डाले अनटिल एंड अनलेस के लोग महंगे साबित ना हो जाए। उसके बाद चांसेस है कि जॉनसन और वॉरहम ये ठीक ठाक ओवर डालें, किम गार्थ और सदरलैंड आपस में शेयर करेंगे। लेकिन पिछले कुछ मैचेस में टी ट्वेंटीज़ में आपने देखा होगा जेस जोनासन एक ओवर, ये तीन ओवर, इस तरीके से भी हो जाता है। तो श्योरिटी नहीं है, ये चार आपको ना थोड़ा शेयर करते हुए दिखेंगे, जिसमें से चांसेस है कि इन तीनों के बाद गार्डनर, स्कॉट और, अ, ब्राउन के बाद जेस जोनासन ठीक ठाक ओवर डाले, कभी कभी ये डेथ में भी आ जाती है। परफॉर्मेंस की बात करो, एलिसा हेली का परफॉर्मेंस उतना अच्छा नहीं है, बेथ मूनी का अच्छा है, ताइला मैग्राथ का फॉर्म ठीक ठाक है, गार्डनर का परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा है, एलिसा पेरी का ठीक है, गार्डनर का भी, अ, सदरलैंड का फॉर्म काफ़ी अच्छा है, जॉनसन का भी फॉर्म ठीक है, वॉरहम का फॉर्म थोड़ा डिसेंट है, स्कर्ट का फॉर्म थोड़ा डिसेंट है, डी ब्राउन का फॉर्म थोड़ा डिसेंट है। रिसेंटली इन्होंने कुछ ओडीआई क्रिकेट खेले थे, वो और मैंने आपको रिसेंट स्कोर दिखाए जो मोस्ट रिसेंट है। इनकी टीम से जो पावर प्ले के गेंदबाज रहेंगे वो है डी ब्राउन, मेगन शट और डेथ में इनके पास मेगन शूट, जेस जॉनसन और डी ब्राउन में से कोई रहेगी। मेगन शूट का ऑलमोस्ट श्योर रहता है, इन दोनों में से कोई भी आ सकता है, या फिर ऐसा भी हो जाए कि ये लोग गार्डनर को लेके आ जाए डेथ में, कभी कभार लेके आ जाते हैं। अब मैं आपको एक चीज़ और बता दूं, किम गार्थ की जगह ये लोग ग्रेस हैरिस को खिला सकते हैं, तो उनके थोड़े बॉलिंग करने के चांसेस कम हो जाते हैं। तो ग्रेस हैरिस का स्टैट्स आपको आगे दिख जाएगा, जैसे यहाँ पे आप हर एक प्लेयर का स्टैट्स देख सकते हो, ठीक है। मान लो आपको कि एलिसा हेली का स्टैट्स देखना है, तो 144 मैच की 126 इनिंग में बल्लेबाजी की है, पच्चीस सौ सैंतालीस रन है, 24 का एवरेज है, 128 का स्ट्राइक रेट है, 14 बार 50 किया, एक बार 100 किया। ये रिसेंट स्कोर जो अभी हमने डिस्कस किया। तो इस तरीके से डिटेल में आप हर एक प्लेयर का स्टैट्स देखते हुए चल सकते हो, हर एक चीज़ पता चल जाएगी। किसी ने बॉलिंग किया तो ये बॉलिंग से रिकॉर्ड है, और जो येलो कलर से मैंशनड है ना वो अच्छा स्टैट्स रखते हैं, तो आपको ईजिली एक नज़र में समझ आ जाएगा किसका अच्छा स्टैट्स है और किसका अच्छा स्टैट्स नहीं है। तो ये चीज़ें आप देखते हुए चलना। एनाबेल सदरलैंड 19 मैच की 16 इनिंग में बॉलिंग डाली है, 10 विकेट निकाले। बॉलिंग सेक्शन से Megan Schutt, Georgia Wareham, Jess Jonassen का अच्छा रिकॉर्ड है, लेकिन किम गार्थ ने भी ठीक ठाक बॉलिंग की हुई है, आ, आप देख सकते हो यहाँ पे, ठीक है, डोमेस्टिक का रिकॉर्ड है ये। इसके अलावा टेलीग्राम से नहीं जुड़े हो तो बहुत इंपॉर्टेंट है, आफ्टर टॉस की अपडेट आपको वहीं दी जाती है। कोई भी चेंज होता है, कोई भी इंजरी अपडेट आती है, आफ्टर टॉस क्या बैटिंग ऑर्डर रहने वाला है, सारी चीज़ें आपको टेलीग्राम पे कन्वे की जाती है। तो प्लीज़ टेलीग्राम से जुड़ जाओ। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक है और बिल्कुल फ्री है, फटाफट जाओ और जुड़ जाओ। यहाँ पर आओ तो वेस्ट इंडीज़ की प्लेइंग इलेवन की बात करें, इनके जो इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं वो है Hayley Matthews, Stafanie Taylor, Afy Fletcher और यहाँ से सी हेनरी को आप मान सकते हो क्योंकि बैटिंग बॉलिंग दोनों कर रही है। और इसके बाद अगर हम बात करें, ये क्या है यार, हाँ, अब हम बात करें अगर इनकी टीम से रिसेंट फॉर्म की, तो हेले मैथ्यूज का फॉर्म ठीक ठाक, ठीक ठाक नहीं, काफ़ी अच्छा है। उसके बाद स्टेफनी टेलर का फॉर्म काफ़ी ख़राब है, ये जब से वापसी किया इन्होंने, एक तो बॉलिंग नहीं डाल रही है, ऊपर से फॉर्म भी उतना अच्छा नहीं है जिसके लिए जानी जाती है। सी हेनरी का डिसेंट फॉर्म है, अलेने ने ठीक ठाक किया, वो इतना भी ठीक ठाक नहीं। जेम्स का भी कुछ पता आता पता नहीं रहता। फ्लेचर का फॉर्म उतना अच्छा नहीं है। रैमरेक ने थोड़ा ठीक ठाक किया हुआ है, लास्ट पाँच मैच में छः विकेट निकाले हुए हैं। एस कॉनेल का फॉर्म उतना अच्छा नहीं है। अब इनकी टीम से बॉलिंग की बात करें तो यहाँ पे कनेल, रैमरेक, एफी फ्लेचर, इनके थोड़े चांसेस है। उसके बाद यहाँ पे सी हेनरी, अलेने और हेले मैथ्यूज, ये इनके छः बॉलिंग ऑप्शन है जो मोस्टली बीस ओवर करते हुए दिखेंगे। बट ज़रूरत पड़ी, वर्स्ट सिचुएशन आ गया तो जेड जेम्स भी इनके लिए बॉलिंग डाल सकती हैं, स्टेफनी टेलर बॉलिंग नहीं डाल रही है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। आ, इसके अलावा इनके पावर प्ले के बॉलर कनल और अदर्स डेथ में इनके फिक्स नहीं है, कभी कभार आपको एफी फ्लेचर, कनल, कभी कभार हेले मैथ्यूज दिख जाएंगे, बट इनका श्योर नहीं रहता, इसलिए मैंने नहीं लिखा है। जो इकोनॉमिकल रहेगा ना वो डेथ में आ जाएगा। बस आपको इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर देखने हैं जो, और एक और हो सकती है वो सी हेनरी है जिनके ऊपर मैंने टिक नहीं लगाया है, ठीक है। आ, इसके अलावा इनके पावर, इनके भी प्लेयर वाइज स्टैट्स देख लो, सेम वही फॉर्मेट है जो मैंने अभी ऑस्ट्रेलियन टीम का दिखाया, ठीक है। हर एक प्लेयर का आपको उनका स्ट्राइक रेट देखने मिलेगा, उनका औसत देखने मिलेगा, कितने पचास किए हैं, कितने हंड्रेड किए हैं और कितने मैच की कितने इनिंग में बॉलिंग डाली है तो कितने विकेट मिले हैं। जो अच्छा स्टैट्स रखता है उसको येलो कलर से मेंशन किया हुआ है। समीना कॉनेल की बात करें तो छियासठ मैच की चौंसठ इनिंग में चौवालीस विकेट है। इस तरीके से नज़र मारते हुए चलना। हेड टू हेड रिकॉर्ड देखेंगे जब दोनों टीम एक दूसरे के अगेंस्ट खेलती है तो ऑस्ट्रेलिया वुमेन की तरफ से अलीसा हेली बारह मैच की दस इनिंग में दो सौ छत्तीस रन, चालीस का एवरेज है। जेस जॉनसन दस मैच की छः इनिंग में एक सौ पैंतीस रन, सत्ताईस का एवरेज है। वेस्ट इंडीज़ की तरफ से स्टेफनी टेलर तेरह मैच की तेरह इनिंग में तीन सौ चौरासी, पैंतीस का एवरेज है, लेकिन रिसेंटली इनका फॉर्म काफ़ी खराब चल रहा है। इसके बाद यहाँ पे आप अदर प्लेयर का स्टैट्स देख सकते हो जो कि उतना अच्छा नहीं है। बॉलिंग से बात करें तो पैरी ने तेरह मैच की तेरह इनिंग में तेरह विकेट निकाले हैं। जेस जॉनसन दस मैच की दस इनिंग में बारह विकेट निकाले हैं। मेगन शूट छः मैच की छः इनिंग में आठ विकेट है। जॉर्जिया वरहम चार मैच की चार इनिंग में पाँच विकेट है। इस तरीके से यहाँ पे मैथ्यूज छः मैच की पाँच इनिंग में छः विकेट है, बाकी सबका थोड़ा डिसेंट सा रिकॉर्ड है।
गाइस मैं आपको दोनों टीम्स दिखा दूंगा, एक तो जिसमें हमें एक बैट्समैन लेना अलाउ है और एक जिसमें तीन बैट्समैन लेके जाना कंपलसरी है, ठीक है। अभी हम प्लेयर का डिस्कशन करते हैं कि कौन किस सिचुएशन में ज़्यादा अच्छा ऑप्शन रहेगा। वैसे ऑस्ट्रेलियन टीम यदि चेस करती है तो ये मैच काफ़ी अच्छा हो सकता है। अगर ऑस्ट्रेलियन टीम पहले बल्लेबाजी करती है थोड़ा ये मैच रिस्की हो सकता है पैरी को लेके, मैं आपको आगे आपको समझाऊंगा। Beth Mooney must have pick, wicket keeping शायद ना करे लेकिन अपनी टीम के लिए कंसिस्टेंट स्कोरर रही है मोस्ट ऑफ द मैचेस में, वर्ल्ड के one of the best consistent scorer हैं। कैम्पबेल अच्छी ऑप्शन नहीं है। एलिसा हेली थोड़ा सा फॉर्म स्ट्रगल कर रहा है कर रहा है इनका, रिसेंटली ओडीआई भी उतना अच्छा नहीं गया है इनका, ओडीडी भी खेला वो भी अच्छा नहीं गया, थोड़ा स्ट्रगल वाला रहा है, लेकिन सामने कमज़ोर टीमें विकेट कीपिंग करेंगी प्लस ओपन करेंगी तो हो सकता है अच्छा स्कोर कर जाए, ठीक है। तो इनकी टीम डोमिनेटिंग रहेंगी तो इन पे आप लोग भरोसा कर सकते हो। रसादा विलियम्स डिसेंट ऑप्शन रहेंगी लेकिन अभी हमारे पास अच्छे ऑप्शन है तो हम उन पर रिलाई करेंगे। उसके बाद बैटिंग सेक्शन में से देखो, पैरी और टेलर दो ऑप्शन है। आप लोग टेलर की जगह पे ना पैरी को भी लेके जा सकते हो यदि ऑस्ट्रेलियन टीम पहले बल्लेबाजी करती है तो, क्योंकि टेलर जो है वो बॉलिंग तो डाल नहीं रही है और जब से ये वापसी की है ना लंबे समय बाद, तब से ये उनका फॉर्म भी उतना अच्छा नहीं दिखा है, ठीक है। हालांकि वन ऑफ द बेस्ट बल्लेबाज है, टेक्निकल बल्लेबाज है हेले मैथ्यूज और ये अपनी टीम से टेलर, ठीक है। लेकिन अब ऑस्ट्रेलियन टीम यदि पहले बल्लेबाजी करेगी, अगर ये वन डाउन भी मेंशन होंगी, चेजिंग कर रही होगी तो शायद मैं इन्हीं को लेके जाऊँ, और अगर इनकी टीम पहले बल्लेबाजी करेगी और ये पाँचवें नंबर पे मेंशन हो तो फर्स्ट बल्लेबाजी में शायद मैं इनको ही लेके जाऊँ टेलर की जगह पे, ठीक है। अभी के लिए टेलर को लिया है, बाकी नीचे कोई और उतना अच्छा ऑप्शन है नहीं। हैरिस खेल भी सकती है, नहीं भी खेल सकती, और खेलती हैं तो ऑस्ट्रेलियन टीम में एज फिनिशर खेलती हैं। अगर थोड़ा ऊपर आती तो मैं इनको मस्ट have pick बोलता। बॉलिंग का श्योरिटी नहीं रहता है, वो डिपेंड करता है कि वर्स्ट सिनेरियो है तो इनको शायद एक दो ओवर मिल जाए, अदरवाइज नहीं मिलता है। लिचफील्ड डिसेंट ऑप्शन है, यदि खेलती हैं तो टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज हैं, यदि इनको मौका मिला ना तो चेजिंग में या फिर फर्स्ट बल्लेबाजी में ट्राई कर सकते हो, ठीक है। आ, उसके बाद देखो यहाँ पर Hayley Matthews must have pick अपनी टीम की बेस्ट ऑलराउंडर है, कभी कभी डेथ में गेंदबाजी भी करने आ जाती हैं, टेक्निकल बल्लेबाज है। गार्डनर मस्ट have pick, तीन से चार ओवर करती है मोस्टली, इसके अलावा कभी कभी तो इनकी भी ओवर कट जाते हैं, बट अभी जो इनकी टीम से मोस्ट कंसिस्टेंट बॉलिंग ऑप्शन देखोगे तो डी ब्राउन, स्कर्ट और उसके बाद गार्डनर, ये तीन है, इसलिए तीन से चार ओवर उम्मीद है। प्लस टू डाउन तक बल्लेबाजी करती है मोस्टली, पिछले कुछ मैचेज में तो टू डाउन ही बल्लेबाजी किया है, तो अभी के लिए इनको लिया है, कैप्टनसी ऑप्शन है। मैग्राथ, इन्होंने रिसेंटली अपनी टीम से वन डाउन बल्लेबाजी किया है और जो पैरी है वो थ्री डाउन गई है, तो अभी के लिए मैं इनको मान के चल रहा हूँ ये वन डाउन आ रही है, अगर ये थ्री डाउन जाएंगी तो फिर अकॉर्डिंगली हम लोग चूज़ करेंगे पैरी को, ठीक है। बॉलिंग का श्योरिटी है नहीं अभी मैग्राथ का कि डालेंगे कि नहीं, एक दो ओवर डाल सकती हैं, अभी के लिए मैंने लिया हुआ है क्योंकि बल्लेबाजी दोनों कंडीशन में आनी है। एलएनए को ग्रैंड लीग में एक आध टीम में ट्राई कर लेना है यदि इनकी टीम फर्स्ट गेंदबाजी करती है तो, ठीक है। थोड़ी बहुत हिट्स लगा लेती हैं गेंदबाजी से, अगर इनका महंगा ओवर निकल गया तो फिर ये अंडर बॉल हो सकती हैं। सी हेनरी एक डिसेंट ऑप्शन रहेंगे अपनी टीम के लिए, बल्लेबाजी गेंदबाजी दोनों करती है। अब चार ओवर करेंगी वो तो श्योरिटी नहीं है, लेकिन अगर अच्छा ओवर कर गई तो हो सकता है चार भी मिल जाए, अगर थोड़ा पिट गई तो हो सकता है कि इनको एक दो ओवर ही मिले, लेकिन बल्लेबाजी गेंदबाजी दोनों करती है तो आप इनको कंसीडर कर सकते हो as an allrounder. A Sutherland को मैंने लिया है रिसेंटली, इनका फिफ्टी ओवर फॉर्मेट में काफ़ी अच्छा फॉर्म रहा है, ठीक है। और कभी कभी ना इनकी टीम इनको चार ओवर भी दे देती है यदि अच्छा बल्लेबाजी अच्छी गेंदबाजी करती है तो, इसलिए लिया है, बट कभी भी ओवर कट सकता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। अच्छ-, अच्छी गेंदबाजी करेंगे तो हो सकता है पूरे चार भी मिल जाए, अदरवाइज दो ओवर में काम चलाना पड़े। अभी के लिए चूंकि वेस्ट इंडीज़ की टीम आ, मैं मान के चल रहा हूँ एक दो प्लेयर को छोड़ दो, टेलर को और उनको हेले मैथ्यूज़ को, तो उतना ज़्यादा कोई टेक्निकल बल्लेबाज है नहीं, तो मैं इनको मान के चल रहा हूँ कि दो ओवर में हो सकता है एक दो विकेट मिल जाए। उसके बाद जेम्स डिसेंट ऑप्शन, डिसेंट क्या एवरेज ऑप्शन है, मैं ज़्यादा सजेस्ट करूँगा नहीं स्मॉल लीग में, ग्रैंड लीग में भी उतना ज़्यादा सजेस्ट नहीं करूँगा। मेगन शूट और जॉर्जिया वॉरहम, जेस जोनासन, इनको मैंने लिया हुआ है। मेगन शूट अपनी टीम से तीन से चार ओवर करेंगी, डेथ में गेंदबाजी करती हैं, विकेट टेकिंग नेचर की। वॉरहम कभी कभार इनका भी ओवर कट जाता है जब से ये वापसी की है, लेकिन उससे पहले अगर आप देखोगे तो ये ऑस्ट्रेलियन टीम की रेगुलर डेथ बॉलर हुआ करती थी, तीन से चार ओवर करती थी और विकेट भी लेके जाती थी। और अगर इन्होंने फिर से तीन से चार ओवर किया तो आप इनसे विकेट एक्सपेक्ट कर सकते हो। रिसेंट फॉर्म थोड़ा गड़बड़ है, लेकिन उसका रीज़न यही है कि ओवर इनको कभी कभी कम मिले हैं। एक चीज़ और कि वॉरे हम ना बल्लेबाजी भी अच्छा खासा कर लेती हैं, ठीक है। उसके बाद जेस जोनासन को लिया है रिसेंटली, इनका भी कभी कभी एक ओवर मिला है, कभी पूरे चार मिले, लेकिन अगर ये भी पूरे चार ओवर करती हैं तो ये गुच्छे में विकेट लेके जाती है। इवन ये डेथ में भी गेंदबाजी करने के लिए जानी जाती हैं। तो मैंने इनको लिया हुआ है फिलहाल के लिए, क्योंकि मेरे पास ऑप्शन है इनको लेने का। मैं जहाँ पे एक टीम से आप सिर्फ सात प्लेयर लेके जा पाओगे वो वाली टीम भी आपको दिखा दूंगा। आ, उसके बाद एफी फ्लेचर थोड़ी ठीक ठाक गेंदबाज है अपनी टीम के लिए, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि मैं ज़्यादा एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ, सामने मजबूत टीम है तो एक विकेट से ज़्यादा मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ। उसके बाद नीचे एक डी ब्राउन है जो कि हम लेंगे ग्यारहवें प्लेयर के तौर पे इनको ही, ठीक है। लेकिन डी ब्राउन ना डिसेंट गेंदबाज है, विकेट टेकिंग डिलीवरीज थोड़ा कम है, लेकिन जहाँ पे स्विंग होता है ना वहाँ पे थोड़ी खतरनाक हो जाती है। तो अगर यहाँ पे इनिशियल स्विंग अवेलेबल रहा तो आप इनको कंसिडर कर सकते हो फर्स्ट इनिंग के गेंदबाजी में। सेकंड इनिंग में आ, या फिर इनिशियल स्विंग नहीं है तो आप इनको छोड़ने का रिस्क ले सकते हो, लेकिन जहाँ पे हम ऑस्ट्रेलियन टीम के दस प्लेयर ले सकते हैं तो वहाँ पे तो लेके ही जाओ। तो अभी के लिए मैंने इनको लिया है। किम गार्थ की जगह देखो ग्रेस हैरिस भी खेल सकती है, किम गार्थ भी खेलती है, तो ग्रैंड लीग की एक टीम में ट्राई कर लेना। गेंदबाजी के चांसेस कम है, लेकिन अगर कर गई और विकेट ले गई तो सिलेक्शन कम है, तो ग्रैंड लीग में काम आ सकती है। तो मैं आपको अभी टीम दिखा देता हूँ। रैमरैक का फॉर्म अच्छा रहा है रिसेंटली, तो ग्रैंड लीग में इनको भी ट्राई कर सकते हो। स्मॉल लीग की उतनी अच्छी ऑप्शन नहीं रहेंगी।
के लिए जो टीम हो रही है कुछ इस प्रकार से, और ये वो वाली टीम है जहाँ पे हमें एक बैट्समैन लेना अलाउ है, ठीक है। Captaincy Gardner, vice captaincy Matthews, क्योंकि बैटिंग बॉलिंग दोनों करेंगे। अगर ऑस्ट्रेलिया टीम चेस करती है तो इनकी शायद बैटिंग ना आए, तब आप इनको कैप्टनसी देके इनको वीसी कर सकते हो, क्योंकि ये ओपन करेंगी और बॉलिंग भी डालेंगी। इसके अलावा आपके पास बेथ मूनी अदर ऑप्शन है वीसी की, आप इनको भी कर सकते हो, one of the most consistent scorer है, बट विकेट कीपिंग जो है वो एलिसा हेली करेंगी। अब देखो मैं आपको एक दो चीज़ और बता दूं, ये तो एक बल्लेबाज वाली हो गई जहाँ पे तीन बल्लेबाज लेना कंपलसरी है, वो ये वाली टीम है। अब इस टीम में ना हालांकि स्किल ज़्यादा यूज इस टीम में होता है, लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि इसमें हमें कॉम्प्रोमाइज़ थोड़ा ज़्यादा करना पड़ा है। अब जब हम अब जब हमें ऐप्स ये ऑप्शन दे रही है कि आप एक टीम से दस प्लेयर लेके जा सकते हो, तो मतलब मैक्सिमम ऐप पे ये फैसिलिटीज़ आ गई है, तो हम इसमें खेलेंगे जिसमें हमारा प्रॉफिट होने के ज़्यादा चांसेस है, ठीक है। तो ये ध्यान रहे, हालांकि स्किल इसमें यूज़ लगता है, अगर आप अपनी स्किल आजमाना चाहते हो तो खेल सकते हो, लेकिन थोड़ा रिस्की हो जाएगा ये वाला मैच, ये वाले फॉर्मेट में ये वाला मैच, ठीक है। तो मैंने गजनबी को लिया है। अब देखो रिस्की कैसे हो जाएगा, मान लो चेजिंग में एलिसा पेरी अभी तक पाँचवें नंबर पे खेलती हुई आ रही थी, फिर से पाँचवें नंबर पे खेलेंगी तो हो सकता है इनको बल्लेबाजी ना मिले, ठीक है। तो ये वेस्ट जा सकते हैं, और बॉलिंग भी नहीं डाली तो हो सकता है वेस्ट चली जाए, लेकिन हो सकता है आपका लक अच्छा हो, अगर इन्होंने बॉलिंग डाल लिया विकेट निकाल लिया तो ये अच्छी जा सकती है, लेकिन हमारे पास और कोई ऑप्शन भी नहीं है ना, हम किसको लेंगे, तो थोड़ा रिस्की हो जाएगा। बाकी यहाँ पे आप एलिसा हेली के जगह पे है ना सदरलैंड को या फिर आप यहाँ पे डी ब्राउन को लेके जा सकते हो, ठीक है, वो आपकी चॉइस रहेगी। डी ब्राउन को ले लोगे तो एफी फ्लेचर की जगह यहाँ सी हेनरी को लेके जा सकते हो। इस तरीके से इसमें कुछ चेंजेस कर सकते हो, या डी जोसेफ खेलती है तो उनको ले सकते हो गजनबी की जगह। बाकी ये वाली टीम में मैंने आपको सारी चीज़ एक्सप्लेन की है, कब किस तरीके से आप चेंजेस कर सकते हो। जैसे आपको पैरी के ऊपर भरोसा है फर्स्ट बल्लेबाजी में और बॉलिंग भी डाल सकते हो, तो फिर यहाँ पे एली के हेली के जगह पे आप पैरी को लेके जा सकते हो, थोड़ा रिस्क रहेगा, लेकिन अगर हेली फ्लॉप होगी तो आप एक तरफा विन करोगे, वो थोड़ा रिस्की एक मूव रहेगा, ठीक है। बाकी ये स्मॉल लीग की टीम है, यानी तीन चार मेंबर वाली, ये ग्रैंड लीग की नहीं है। ग्रैंड लीग के लिए Perry, Henry, D Brown, Sutherland, जैसे मैंने आपको रिस्क बताया हुआ है कब किस सिचुएशन में ज़्यादा अच्छे पॉइंट देने के चांसेस रखते हैं, अकॉर्डिंगली इनको रिप्लेस कर सकते हो किसी एक दो प्लेयर के साथ। और ये तो स्मॉल लीग के कैप्टन वाइस कैप्टन है, ग्रैंड लीग में हेली, मगरात और जेस जोनासन, तो इन पे कैप्टन वाइस कैप्टन रोटेट कर सकते हो और इन पे एज प्लेयर रोटेशन इनको करोगे तो अगर आपका लक अच्छा रहेगा, हो सकता है आप ग्रैंड लीग में अच्छा कर जाओ। बाकी किस तरीके से चेंजेस करना है टीम्स में मैंने सारी चीज़ें समझाई है वीडियो में पॉइंट टू पॉइंट। बस आपको टेलीग्राम से जुड़ना है, सिचुएशन से जाननी है कौन सी टीम का क्या बैटिंग ऑर्डर है, अगर ऑस्ट्रेलिया टीम का बैटिंग ऑर्डर चेंज होता है तो अकॉर्डिंगली हमें सिलेक्शन करना है, वो सारी चीज़ें हम आपको टेलीग्राम पे अपडेट करेंगे आफ्टर टॉस। तो प्लीज़ टेलीग्राम से जुड़ जाना, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक है, बिल्कुल फ्री है, फटाफट जाओ जुड़ जाओ। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।